यदि आपका operation हुआ है और अब आपके दिमाग में ये सवाल आ रहा है कि क्या आप सीढ़ियाँ चढ़ सकती हैं, उतर सकती हैं और नीचे बैठ सकती हैं क्या, तो मैं DrSushilaSaini, gynaecologist and obstetrician, आज आपको यही बताने जा रही हूँ कि operation के बाद मोटे तौर पर क्या savdhaniyan रखनी होती है, क्या काम आप कर सकते हैं और क्या काम आपको नहीं करना है। जब भी आपका operation होता है तो जनरली आजकल doorbeen wala operation ही होता है। जो चीरे वाला operation होता है वो जनरली नहीं के बराबर है, क्योंकि उसके फ़ायदे कम और नुकसान ज़्यादा है। doorbeen wala operation बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है, पेट पर चीरा नहीं लगता है, दर्द नहीं होता है, अस्पताल से जल्दी छुट्टी हो जाती है, किसी तरीके का कोई परहेज़ नहीं होता है, आपका नॉर्मल खाना पीना, घूमना फिरना, नहाना धोना सब चालू रहता है, कोई भी परहेज़ नहीं होता है। तो बहुत ही अच्छा operation है। तो जब भी आपको operation की सलाह दी जाती है तो आप doorbeen wala operation ही पिक करें अगर आपके पास choice है तो। अब यदि आपने doorbeen wala operation कराया है और अब आपके दिमाग में ये सवाल आ रहा है कि क्या आप सीढ़ियाँ उतर चढ़ सकती हैं, तो हाँ, डेफिनेटली आप चढ़ सकती हैं, उतर भी सकती हैं, जितना कि आपकी बॉडी आपको अलाउ करती है। किस नीचे भी आप बैठ सकती हैं, कुर्सी पर आप बैठ सकती हैं। कभी कभी किसी किसी मरीज़ के घर में इंडो western toilet नहीं होता, केवल Indian toilet होता है, तो उन लोगों के दिमाग में एक सवाल ये भी होता है कि क्या हम Indian toilet में जा सकते हैं क्या, Ukdu बैठ सकते हैं क्या। तो डेफिनेटली आप बैठ सकती हैं अगर आप रूटीनली अगर वो ही use करती हैं तो, नहीं तो western toilet बेटर होता है, जिसमें कि आपको उठने और बैठने में कम जोर लगाना पड़ता है, जिसकी वजह से आपके टांकों पर किसी प्रकार का प्रेशर नहीं पड़ता है। और जहाँ तक सवाल है सीढ़ियाँ उतरने चढ़ने का, तो आप अपनी हेल्प से, अपने हाथ से पकड़कर धीरे धीरे चढ़ सकती हैं, उतर सकती हैं, लेकिन आपको किसी प्रकार के चक्कर नहीं आ रहे हो, किसी प्रकार की कोई Weakness नहीं हो, तभी आप सीढ़ियाँ उतरने चढ़ें। अगर आपको लग रहा है कि आपको kamjori है और आपको चढ़ने उतरने में दिक्कत हो सकती है, तब आप ना करें। लेकिन operation की वजह से जनरली ऐसा कोई परहेज़ नहीं होता कि आप सीढ़ियाँ ना चढ़ें या सीढ़ियाँ उतरें ना, या फिर आप नीचे ना बैठें। आप ज़मीन पर बैठ सकती हैं, लेकिन फिर आपको उठने में थोड़ी दिक्कत हो सकती है, तो प्रेफरेबली हम यही कहते हैं कि आप चेयर का इस्तेमाल कीजिए। लेकिन फिर भी आपको लगता है कि नहीं नीचे ही बैठना है, तो आप नीचे ज़रूर बैठ सकती हैं। Operation के बाद इस तरीके का परहेज़ नहीं होता है। और जनरली doorbeen wale operation में और भी किसी तरीके का परहेज़ नहीं होता है, यानी कि जो ड्रेसिंग लगी होती है वो वाटर प्रूफ होती है, तो आप उससे नहा सकती हैं, आप नीचे बैठ सकती हैं, पूरा जनरल नॉर्मल खाना आप खा सकती हैं, घूम फिर सकती हैं, आप drive कर सकती हैं डेफिनेटली, और अपना नॉर्मल घर का काम है वो भी आप देख सकती हैं। तो इस तरीके से आपको ये तो पता चल गया कि doorbeen wala operation बहुत अच्छा होता है, उसमें किसी तरीके का परहेज़ नहीं होता। आजकल doorbeen wale operation से सारी तरीके के operation संभव है, यानी कि बच्चेदानी में गांठ हो, बच्चेदानी निकालने का operation हो, बच्चेदानी में कैंसर हो, ओवरी का कोई प्रॉब्लम हो, बच्चे नहीं लगने की कोई समस्या हो, या और पेट में किसी प्रकार की कोई बीमारी हो, डेफिनेटली doorbeen wala operation हाथ वाले operation से बहुत ज़्यादा अच्छा होता है। तो आप जब भी आपको करवाना हो doorbeen wala operation करवाइए, जिससे कि आप अपनी लाइफ एंजॉय कर सकें, दर्द ना हो, बीमारी से मुक्ति मिल जाए, हॉस्पिटल में ज़्यादा नहीं रुकना पड़े, ब्लड का लॉस नहीं हो और बाद में आपको किसी तरीके का परहेज़ ना हो। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। और अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। हम आपसे फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक नमस्कार।